हेलो फ्रेंड्स, Power BI टुटोरियल में आपका स्वागत है आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ एक निया वीशुल जिसका नाम है Stagged Area Chart Area Chart के उपर अल्रेडी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ जिस पे आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और बहुत सारे लोगों के कमेंट आए कि Stagged Area Chart क्या होता है इस पे भी आप वीडियो टुटोरियल जुरूर लेके हैं तो आज सभी की दिमांड के उपर मैं इस वीडियो को ले आई हूँ आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे Stagged Area Chart Stagged Area Chart कहां पे यूज होता है Area Chart और Stagged Area Chart में में क्या डिफरेंस है ये सारे पॉइंट्स में इस वीडियो में कवर करने वाली हूँ तो आप एंट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए मैं शाली नहीं स्वागत करती हूँ आपका Learners Academy में ग्रपूस चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टांगरे चांट बनाने के लिए हम सबसे पहले यहां पर एक न्या पेज इंसर्ट करेंगे और यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर Hongkis starked area chart देखिए हमारा layout आ चुका है अब आती है turn fields की तो देखिए चाहे आप line chart की बात करें area chart की बात करें या फिर starked area chart की बात ये तीनो तभी use होते हैं जब आपने किसी parameter को analyze करना होता है with time तो इसका मतलब क्या है अब suppose किजे आपकी एक organization है और बहुत सारे प्रोडक्ट्स आप सेल करते हैं तो over the time आपने देखना है कि किस प्रोडक्ट की कितनी सेल हुई है तो अगर कुछ इस तरहा का सिनारियो आपने रिपर्जेंट करना है तो उस टाइम पे आप line, area या फिर stacked area chart को use कर सकते तो area chart और stacked area chart दोनों ही use होंगे अगर हमें किसी भी parameter को with time represent करना हो तो इसलिए यहाँ पे जो मैं data अपना use करने वाली हूँ वो है मेरा sheet 1 में तो सबसे पहले आजाती हैं x-axis तो जैसे मैंने आपको बताया कि area chart या फिर stacked area chart with time हम कोई भी parameter को analyze करते हैं तो यहाँ पे जो x-axis पे parameter लेने वाली हूँ that is order date अगर आपके पास कोई भी time वाला और आपकी field है तो आप वो यहाँ पे add कर सकते अब turn आती है y-axis की y-axis के उपर यहाँ पे आप जैसे मुझे sale report दिखानी है या फिर कितने units sold हुए कुछ इस तरह से आप profit दिखाना है sales दिखानी है जो भी parameter with time analyze करना चाहते हैं वो आप y-axis के उपर लेके आएंगे तो मैं यहाँ पे जो मेरा sale price है उस parameter को y-axis पे represent करूंगी and third thing जो यहाँ पे सबसे important है that is legend legend में अब हमें देखना है कि अब आपको ने यह तो देख लिए x-axis पे time आगया y-axis पे आपका आचुकी sale अब आपने किन products की save देखनी है तो वो मेरा जो data होगा वो legend में जाएगा तो यहाँ से मैं select करूंगी product और legend में मैं drop करूंगी अपने product को जैसे मैं ने drop किया तो कुछ इस तरहां का मेरा जो chart है वो बनके आचुका है तो अगर आप यहाँ पे visual को ध्यान से देखें इसको बोलते हैं क्यों है क्योंकि यह एक के उपर एक जो आपके data values है वो आ चुकी है data values बेसिकली यहाँ पे स्टाइग हुई है इसी वजह से इसका नाम है स्टाइगड एरिया चार्ट और इसी तरह हमने देखा था स्टाइग बार चार्ट हमने बनाया था उसमें भी जो data values होती है एक के उपर एक values जो होती है वो आ जाती है तो स्टाइग का मतलब ही यह होता है कि एक चीज के उपर दूसरी चीज तो यहाँ पे अब बात आती है difference समझने की अभी क्या represent कर रहा है अभी आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा कि यह क्या चीज है तो इसको समझाने के लिए हम सबसे पहले समझते हैं कि area chart और stacked area chart में basically difference क्या होता है तो हम वापिस चलेंगे इस visual को थोड़ा सा हम बढ़ा कर लेते हैं ताकि आपको जो main difference है दोनों का समझ में आए इसी को मैं यहाँ से copy कर लेती हूं और हम यहाँ पे कर लेते हैं इसको paste को ले आते हैं तीचे कि अब हम ओपर वाले visual को convert कर देते हैं अपने area chart में अब area chart और अगर में area chart की बात करूं जैसे 2013 है तो यहाँ पे मेरे तीन products जो है वो sold out हुए एक है mouse एक printer और एक speaker mouse की total sale हुई है 2484 units printer की हुई है 612 and speaker की हुई है 364 इस case में आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसकी highest sale है वो सबसे उपर है that is mouse और lowest वाला बिलकुल नीचे है speaker then printer then सबसे उपर mouse देखे जब भी हमारा area chart हम बनाते हैं जो values यह calculate करता है वो बिलकुल bottom से करता है from this point अगर मैं यहां से यहां तक की value calculate करूं तो आपकी जो printer के लिए value आ रहे है that is 612 similarly speaker के लिए value calculate करूं यहां तक तो वो होगी 362 और अगर मैं mouse की value calculate करूं वो मैं इस point से बिलकुल bottom से लेकर top तक value हमारी है 2484 यह हमारा represent करता है area chart वहीं अब हम stacked के category में आ जाते हैं 2013 की बात करेंगे values आप देख सकते हैं same है लेकिन stack के case में क्या होता है यहां पर mouse की maximum sale है लेकिन जिस चीज की maximum sale होती है basically stack में वो नीचे at the bottom represent करते हैं तो यह जो नीचे वाला part आप देख पारें यह mouse के लिए है then यह बिलकुल bottom से value यहां तक यह mouse है mouse की value जहां पर खत्म होती है इस point से लेकर इस point तक यह जो purple region है तिरफ इतना region हमारा क्या है printer की value और printer के उपर जहां पर printer की value खत्म होई है यह top यहां से लेकर यहां तक यह उपर जो value है हमारी है speaker की अतलर एक value के उपर दूसरी value दूसरी value के उपर तीसरी value तो यह होता है हमारे stacked charts का case तो area chart में भी अगर आपका normal area chart है तो value आप नीचे से calculate करोगे from the bottom इस bottom से लेकर इस point तक इस bottom से लेकर इस point तक लेकिन stack में value ऐसे नहीं calculate होती value calculate होती है एक बार bottom से यह lowest यहां तक यह mouse की value है यहां से लेकर यह जो purple region आपको दिखाई दे रहा है सिरफ इतना इन दोनों points में यह value आपकी printer है यह जो pink area उपर आपको दिखाई दे रहा है यह है आपका speaker तो यह main difference है area और stacked area start में तो उनों ही same चीज़े represent करते हैं that is analysis of any parameter with respect to time तो जब भी आपकी top management में कोई भी decision लेना होता है कि आपकी sale कैसे जा रही है products की या कितने units sold हो रहे हैं कितना profit generate हो रहा है with time तो इतने सालों में अगर आपने देखना है कि किस-किस product का क्या scenario रहा है तो उसके लिए हम use करते हैं या line chart या area chart या फिर stacked area chart तो यह basic concept है आपके stacked area chart का तो I hope यह आपको clear हुआ कि दोनों में क्या difference है और stacked column chart हम कब use तो आज के video tutorial में इतना ही ऐसे और video tutorial देखने के लिए channel को subscribe कर लें क्योंकि इस channel पर आपको detail में videos मिलती हैं और रोज रात 8 बचे एक informative video आपको देखने को मिलेगी और हमारे motivation के लिए प्लीज वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अगर आपकी कोई query है तो हमें comment section में जुरूर लिखके भी thanks for watching this video keep supporting us हुआ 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 हुआ